दोस्तो जल्दी ही आप लोगों के बीच में एक बार फिर से पिरभास अपनी अपकमिंग मुवी बाहु बली 3 में नजर आने वाले हैं दोस्तो आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि इस बार पिरभास एक नई मुवी लेकर आ रहे हैं बाहु बली का तीसरा पार्ट सुत्रों के हवाले से ख़वर मिल रही है कि बाहु बली का तीसरा पार्ट आप लोगों के बीच में जल्दी ही आ जाएगा लेकिन बाहु बली 3 में तमन्या का रॉल भी देखने को मिलेगा क्योंकि जैसा कि आप सभी को पता है कि अकसर पिरभास अपनी किसे ना किसी कॉंटरवर्सी का हिस्सा रहते हैं और हाली में ही एक बयान में जारी किया गया था पिरभास ने बताया था कि वो फिलाल अपनी अपकमी मोवी के लिए काफी एकसाइटर ने हैं बाहु बली का तीसरे पार्ट को लेके भी काफी चर्चाओं का विसे बने हुए रहते हैं दोस्तों आप लोगों को बता देता हूँ कि पिरभास एक ऐसे एक्टर हैं कि उनकी मोवी ने सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड तोड़े हैं और पिरभास जल्दी ही करन जोहर के साथ में एक नई मोवी भी कर सकते हैं सूत्रों के हवाले से ख़वर मिल रही है कि पिरभास को एक नया ओफर भी मिलाता बॉलिवूड के लिए जो कि करन जोहर चाहते थे कि वो उनकी मोवी में काम करें लेकिन पिरभास ने अभी अपनी फाइनल डेट किसी को नहीं दी क्योंकि जल्दी ही उनकी देखने को मिलेगी बाहू बली थ्री के लिए ओंडियन्स को भी वाकई में दोस्तों काफी इंत्जार है क्योंकि अकसर देखा गया है कि बाहू बली एक्टर पिरभास ने अपने अलग-अलग एक्शन के लिए भी जाने जाते हैं क्योंकि वो जितने एक्संदार हीरो हैं इतने ही ज़्यादा वो लवर स्टोरी के तोर पर भी देखे गई हैं पिर वहाँ से एक ऐसे एक्टर हैं कि जिनकी भारत सही दुनिया में भी काफी ज़्यादा फैन फॉलोइंग है और और्डियन्स भी उनको वाकई में काफी आधिक पसंद करती है आप लोगों की जानकारी के लिए मैं बता देता हूं कि तमन्ना के साथ में बाहु बली 3 में नजर आएंगे तमन्ना का रॉल भी बाहु बली में होने जा रहा है दर्सको की रिपोर्ट के अनुसार अगर बात की जाएं तो दर्सक चाहते हैं कि बाहु बली का तीसरा पार्ट और भी ज़्यादा एकसाइडिड होने जा रहा है इस्टोरी में थोड़ी सी चैंजिस दिखाई जाएगी जिसस्टोरी में आप देख पाएंगे कि आखिरकार बाहु बली का तीसरा पार्ट में कितना कुछ अभी एकसन बाकी है क्योंकि बाहुबली की अगर बात की जाएं तो आभी से ही काफी अच्छे अच्छे रिव्यू मिल रहे हैं पिरभास को पिरभास ने अभी हाली में ही एक इंटर्वियू में बताया था कि वो बाहुबली 3 के लिए जल्दी ही सूटिंग में व्यस्त हो जाएंगे क्योंकि सुने में यह आरा कि मार्च के आसपास में सूटिंग स्टार्ट हो जाएगी बाहुबली पार्ट 3 के लिए जिसमें एक बतोर एक्टर के साथ साथ में वो एक नया एक्षन करते हुए भी अपने दर्सकों के बीच में नजर आने वाले हैं क्योंकि प्रभास ने बताया है कि वो अपने फैंस के लिए कुछ भी कर गुजरने के लिए तयार हैं प्रभास ने ये तक बोला है कि आज मैं इतनी बड़ी उपलब्दी जो हासिल की है वो मेरी बदोलत नहीं बलकि मेरे फैंस की बदोलत है दोस्तों आपको पता ही है कि पिर्भास का बॉलिवुड में भी काफी अच्छा सिक्का चलता है और साउथ मूवी इनमें भी पिर्भास नंबर वन के एक्टर है क्योंकि ज़्यादा तर देखा गया है कि इनकी मूवी के लिए इनके फैन्स पहले से ही चाहते हैं कि वो कोई न कोई एक ऐसी मूवी देते नजर आएं जिसका एक्टर के साथ साथ में वो रॉमांस करते नजर आएं और जल्दी ही करन जोहर के साथ में भी वो रॉमांटिक मूवी करते हुए नजर आ सकते हैं उससे पहले वो बहु भली तीन का पार्ट जो की सूट कर लेंगे साथ ही दोस्तों आप लोगों से अनुरोज जरूर करना चाहएं और गाइस मेरे यूटूब चैनल को सस्क्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और कॉमेंट करके आप लोग मेरे को जरूर करें